नमस्कार मैं हूँ वैशनवी कुमारी और आप सब देख रहे हैं ACC News Today उत्राखन विधानसवा चुनाओं के बाद अब कयासों का दौर शुरू हो गया है भारती जन्ता पार्टी जहां एक बार फिर पून बहुमत के सरकार बनाने का दावा कर रही है वही कॉंग्रेस ने पून बहुमत से कहीं जादा करीब 68% सीटों पर जीत दर्ज करने का दावा कर दिया है कॉंग्रेस सत्ता में वापसी की कोशिश करती प्रदेश में दिखी है इसके लिए कॉंग्रेस नेताओं ने जोर सोर से प्रचार अभ्यान चलाया अब पार्टी के सीनियर नेता और पूर्व सीएम हरी शरावत ने कहा कि उत्राखन विधान सभाग की 70 सीटों के लिए हुए चुनाववे कॉंग्रेस को 48 सीटों पर जीत मिलेगी इस सवाल का सही जवाब तो भारत का निर्वाचर आयोग ECI 10 मार्च को उत्तरपिदेश पंजाब, उत्राखन गोवा और मनिपुर विधान सभा चुनाव के परिनाम घोशित करेगा UP में 7 मार्च को आखरी चरन का मद्दान था मद्दान खतम होते ही एक्जिट पोल के आगड़े आ गए 2017 में जब इन राज्यों में चुना हुए थे तब एक्जिट पोल क्या बता रहे थे और नतीजे क्या रहे थे उसकी तस्वीर हम आपके सामने रखने जा रहे है एक्जिट पोल के अनुमान कितने सटीक होंगे यह तो 10 मार्च को ही सपष्ट होगा उत्राखन में एक ट्रेंड रहा है इस पहारी राज्यों में हर बार सरकार अदलती बदलती रहती है पिछले चुनाव में भारते जनता पार्टी ने प्रचंट बहुमत के साथ सरकार बनाई थी सवाल है कि बीजेपी यह ट्रेंड तोड़ेगी या फिर उसके हाथ से सत्ता खिसकेगी इस बार कॉंग्रेस और बीजेपी की करी टककर बताई जा रही है पहली बार आम आदमी पार्टी भी चुनावती में है उत्राखंड पर ABPC वोटर का सरवे कॉंग्रेस सरकार की भविश्यवानी कर रहा है एक्जिट पोल में कॉंग्रेस को 32-32 सीटे मिलने का अनुमान है जबकि बीजेपी को 26-32 सीटे आम आदमी पार्टी उतना प्रभाव नहीं छोड़ पाएगी एक्जिट पोल यही बता रहा है टाइम्स नौव वीटो के एक्जिट पोल में उत्राखंड के भीतर हंग अंसे बेली की स्थिती बनने का अनुमान है पोल में बीजेपी को 37 सीटे मिलने के आसार जताये गए हैं जो बहुमत के आकरे से दोज़ आता है कॉंग्रिस को 31 सीटे मिलेंगी ऐसा अनुमान लगाया गया है